नमस्कार दोस्तों यूट्यूब चैनल एना यूएल स्टेलेट अड़ा में आप सभी का स्वागत है आज हम आप सभी के लिए स्वाइम के एम से क्यूज लेकर आये हैं जो वीक 14 में है कोर्स 501 का तो आज हम सौल्व करेंगे यह सारे क्वेशन तो उससे पहले बोलना चाहते कि जिन्लों ने हमारे इस चैनल को सब्सकाइब नहीं क्या है प्लीज सब्सकाइब की जी और बैलक के आइक अड़ाई अंधिया दृम लाइक नहीं क्या है प्लीज लाइक कीकि चेशि हो चलते हैं अभी स्वायं की तरफ है आप लोग अपके फोन या फी लप्टॉप कम्प्यूटर में आप लोग स्वाइम के खोरेंगे देन आप लोग My Courses विंडो में जाएंगे उसके बाद आप Course 501 में जाएंगे देन आप लोग Week 14 में देखिए Week 14 में Unit 8 MCQ for Unit 8 Preparing Teachers for Elementary Education देखिए 5 questions है और अभी तक 5,117 लोगों ने अलरी attempt कर दिया है देखिए 1 point है एक answer करने के लिए So हाँ हम लोग बोलना चाहते हैं कि जो लोग स्वाइम के MCQs को इग्नोर कर रहे हैं प्लीज आप लोग इग्नोर ना कीजए कि एक्जाम में 10 MCQs आएंगे इच कोर्स से और 10 के 10 ही स्वाइम के MCQs से ही आएंगे तो इसलिए आप लोग अभी से पढ़ाई स्टार्ट कर दिजे और हमारे इस तेनल में स्वाइम के सभी पुराने नए सभी MCQs आप लोग को मिलेगा तो आप लोग आप हमारे चैनल में गुश के देख सकते हैं प्लेइलिस में जाएंगे उसके अंदर प्लेइलिस में स्वाइम के सारे MCQs है तो चलिए अभी हम लोग स्टार्ट करते हैं अटम टेस्ट पे क्लिक किजिए तो फर्स्ट क्वेशन है तो इसका सही अंसार है तो इसका सही अंसार है तो इसका सही अंसार है 1, 2, 3 अर करेक्ट हम लोग अभी next question की तरफ चलते है नमबर 2 तो इसका सही अंसार है अभी हम question 3 की तरफ चलते है Which of the following is not in aspect of NCF 2005 option 1 school and classroom environment option 2 curricular area, school stages and assessment option 3 learning and knowledge option 4 none of the above तो इसका सही अंसार है none of the above चलिए हम लोग question 4 की तरफ चाहते है question 4 Zegnard and Liston's model of reflective teaching emphasizes the following with respect to the teacher option 1 examines and solves the dilemmas of classroom practice number 2 takes part in curriculum development number 3 takes responsibility for own professional development number 4 all of the above तो इसका सही अंसार है all of the above next question which of the following is our method of reflection option 1 है narration option 2 है writing reflective journal option 3 है both of the above option 4 है none of the above तो इसका correct answer है both of the above अभी हम लोग submit button पे click करेंगे तो यहाँ पे बोल रहा है कि are you sure you want to submit the test you cannot undo this action तो हाँ हम लोग अभी submit करेंगे तो yes पे click किजे अप लोग देख सकते है unit 8 preparing teachers for elementary education में 5 questions जाता है 5 में से 5 correct है लेक्के हम लोग का rank आया है first और अभी तक जी हम लोगोंने 2.23 minute लिया है और people attempt 2105 में हम लोग का rank 5 हुआ है तो आज के लिए बस इतना ही हम लोग next MCQs, videos और आप सभी के लिए नए ने अच्छे चे videos लेकर आएंगे तो तब तक के लिए Bye